So hi guys and welcome back to Gujarati trader. केम छो बधा मजामा? तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज के chart for the week में आप सभी लोगों का स्वागत है। एंड आज मैं एक अनाउंसमेंट करने वाला हूं, आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। जैसे कि हम लोग अपने chart for the week के वीडियो में पहले हम लोग एनालिसिस करते हैं निफ्टी का, देन अपन के जो stocks होते हैं chart for the week वो मैं आपको देता हूं एंड फिर हम लोग समाप्त कर देते थे। अभी से मैं नया ऐड कर रहा हूं एक सेगमेंट जिसमें हम लोग पहले शॉर्ट में हम लोग निफ्टी के लेवल्स यहाँ पे देख लेंगे, फिर अपने जो chart for the week होंगे जो मैं मेरे को अच्छे लगे होंगे वो देख लेंगे एंड उसके बाद हम लोग कोई भी पांच सब्सक्राइबर के कमेंट पिक करेंगे एंड उनकी कोई भी स्टॉक रिलेटेड क्वेरी होगी वो सॉल्व करेंगे, या तो कोई भी क्वेरी होगी वो हम लोग सॉल्व करेंगे। एंड जिसके कमेंट में ज़्यादातर लाइक्स होंगे उनके लिए हम लोग पहले वो पिक करेंगे stock. फॉर एग्जांपल कोई किसी ने भी कमेंट किया बीओबी का चार्ट कैसा लग रहा है एंड उसमें मैक्सिमम लाइक आएंगे तो मैं उस कमेंट को पिक करूंगा एंड नेक्स्ट वीडियो में उनका सॉल्यूशन दूंगा। मीन्स बीओबी का चार्ट मैं अपने स्क्रीन के ऊपर दिखाऊंगा। तो ऐसे फाइव लकी सब्सक्राइबर के हर वीक हम लोग कमेंट लेंगे एंड उनकी मैं क्वेरीज यहाँ पे सॉल्व करूंगा। तो आप लोग मोस्टली आप लोग कमेंट कीजिए एंड आपका कमेंट आ सकता है यहाँ पे वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का chart for the week and आज कौन से कौन से stocks है। एंड आज मेरे को ये तीन स्टॉक बहुत ही पसंद आए हैं, जिनमें से दो जो है मेरे करंटली वॉच लिस्ट में है एंड बहुत ही अच्छे हैं। यहाँ पे मेरे को लग रहा है इस वीक या आने वाले मंथ में अच्छा परफॉर्म करके अपने को दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग जान लेते हैं निफ्टी के लेवल्स, देन हम लोग प्रोसीड करेंगे तीन अपने stocks के बाद। तो चलिए मेरे स्क्रीन के ऊपर, तो जैसे कि आप लोग देख रहे हो ये है निफ्टी का डेली टाइम फ्रेम। तो अभी आप लोग के लिए मैं बता दूं शॉर्ट एंड सिंपल में निफ्टी को एक रेजिस्टेंस है जो है 22,124 का एंड जो एक सपोर्ट बोलेंगे हम लोग जो है 21,137 का। अगर निफ्टी कोई भी साइड breakout या ब्रेकडाउन देता है तो बड़ा मूव हम लोग अभी एक्सपेक्ट कर सकते हैं, वरना तो निफ्टी 22,100 से लेके 21,100 तक यहाँ पे अपने को देखने को मिल सकती है। मीन्स यहाँ पे कंसोलिडेशन हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो आप लोग ये दो लेवल्स के ऊपर ही मेजरली फोकस करिए, 22,100 एंड 21,100 के ऊपर। तो ये था अपना निफ्टी का शॉर्ट एंड सिंपल, कुछ दूसरा अपने को देखना नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं आज के कौन कौन से stocks हैं। तो आज का जो first chart for the week है वो है Atul limited. Yes, Atul limited जो केमिकल सेक्टर से बिलोंग करता है। हर बार हम लोग breakout चार्ट देते हैं, मल्टी ईयर breakout हो गया या तो शॉर्ट टर्म breakout हो गया, बट इस बार हम लोग थोड़ा बहुत अलग आपको दिखा रहे हैं। तो चलिए स्क्रीन के ऊपर, तो ये है आप देख रहे हो, ये है अतुल लिमिटेड का वीकली टाइम फ्रेम। तो हम लोग बात करें तो अतुल ने 2020 से बहुत ही अच्छा बुल रन यहाँ पे दिखाया था and stock somewhere about 10,800 के पास यहाँ पे रैली लगा के आया था। बट आप लोग देखो धीरे धीरे से यहाँ पे टॉप आउट किया, डबल टॉप बना के एंड थोड़ा बहुत नीचे आता गया एंड लोअर लो फॉर्मेशन अपने को अतुल में दिखता हुआ था। एंड आप लोग देखो तो हर बार अपना जो प्रीवियस लो था वो ब्रेक कर रहा था। एंड अभी यहाँ पे देख रहे हो तो बॉटम यहाँ पे एक बार हो चुका, 6000 का लो मार के आया एंड वापस से ऊपर गया एंड वापस से एग्जैक्टली थ्री वीक से वहाँ पे सेम लो बना रहा है। एंड यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं तो डब्ल्यू पैटर्न की यहाँ पे शुरुआत होनी शुरू हो चुकी है। अगर ये डब्ल्यू पैटर्न कब कंफर्म होगा, जब ये वाला जो क्रॉस होगा 7200 का, तभी डब्ल्यू पैटर्न यहाँ पे कंफर्म होगी। बट यहाँ पे मैं क्यों दिखा रहा हूँ आपको चार्ट, क्योंकि आप लोग देखो तो तीन वीक से यहाँ पे कंसोलिडेशन कर रहा है एंड यहाँ से नीचे नहीं जा रहा है। आप लोग इसका लो चेकआउट करोगे तो इसका लो था 6122 एंड इन तीनों वीकों का लो चेक करोगे आप तो बहुत ही अच्छा इनके ऊपर लो बन रहा है जो है 6133 का। तो यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी यहाँ पे पैटर्न बनती हुई नज़र आ रही है एंड ऐसा लग रहा है मेरे को यहाँ पे स्टॉक बॉटम आउट कर रहा है। अभी हम लोग बात करें तो ये स्टॉक अगर 6500 के ऊपर निकलता है तो मेरे लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी इस स्टॉक में एंड 6000 के नीचे निकल जाता है तो मेरे लिए ये स्टॉक वीक हो जाएगा। अभी हम लोग बात करें टारगेट की तो फर्स्ट एक्सपेक्टेड टारगेट जो है इसका प्रीवियसली स्विंग हाई जो है 7260 का, फिर जो सेकंड है 7550 का, फिर हर लेवल पे यहाँ पे एक एक रेजिस्टेंस है एंड अच्छा अपने को रिटर्न हम लोग इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं। फिर डायरेक्ट आएगा 8300 के पास, तो एक ये अच्छा बॉटम आउट स्टॉक हो रहा है मेरे को ऐसा लग रहा है। अभी बुल रन चल रहा है, उसमें सारे stocks भाग गए हैं, पीएसयू सारे के सारे हम लोग बोले तो सब सेक्टर चल रहे हैं, बट एक है जो केमिकल सेक्टर बहुत रिएक्ट नहीं कर रहा है। तो अभी मेरे को लग रहा है केमिकल सेक्टर का टाइम आने वाला है, तो आप लोग ज़रूर से इस स्टॉक में अपना ध्यान दें। तो ये था अपना first chart for the week. तो चलिए देख लेते हैं अपना सेकंड कौन सा है। अपना जो second chart for the week है वो है मारुति सुजुकी। हाँ, मेरे को मालूम है, मैं बहुत टाइम से बोलता आ रहा हूँ कि मारुति एक बहुत ही अच्छा यहाँ पे स्टॉक लग रहा है मेरे लिए, बट इस वीक तो बहुत ही अच्छा लग रहा है क्योंकि हम लोग बात करें तो ये देख रहे हो आप लोग मारुति सुजुकी का वीकली टाइम फ्रेम। अगर हम लोग बात करें breakout लेवल की तो breakout लेवल था टेन थाउजेंड रुपीज़ से लेके nine thousand seven hundred and fifty का। इसमें अगस्त मंथ में यहाँ पे breakout कर दिया था विथ 8.68% की कैंडल एंड बहुत ही अच्छा मारूबुजो कैंडल के साथ breakout था। फिर हम लोग ने क्या देखा कि यहाँ पे बहुत टाइम से कंसोलिडेशन कर रहा था एंड मंथली टाइम फ्रेम आपको दिखाऊं तो breakout हुआ अगस्त में एक दो तीन चार पाँच और ये सिक्स्थ मंथ चल रहा है करंटली एंड उसी रेंज में घूम रहा है ग्यारह हज़ार से दस हज़ार की रेंज, मीन्स हज़ार रुपये की रेंज में यहाँ पे कंसोलिडेशन कर रहा है। परसेंटेज वाइज बोलूँ तो दस परसेंटेज के आसपास यहाँ पे कंसोलिडेशन हो रहा है स्टॉक में। तो ये तो मेरे लिए एक अच्छी बात है, कंसोलिडेशन होना breakout के बाद तो बहुत ही बेहतरीन बात होती है। एंड अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे प्रीवियस जो मंथ के हाई थे वो भी इस वीक breakout कर गए हैं। एंड वीकली चार्ट पे मैं आपको दिखाऊं तो एक अच्छा यहाँ पे पुल बैक यहाँ पे अपने को सपोर्ट के पास से दिखाया था।
एंड लास्ट वीक की कैंडल ही बोलूँ तो 7.84 परसेंट की थी एंड इस वीक भी मोमेंटम कंटिन्यू रहा। तो ये एक अच्छी बात है मेरे लिए एंड इस स्टॉक पे आप लोग का ध्यान ज़रूर होना चाहिए। अगर हम लोग बात करें इसके टारगेट की तो टारगेट अपना निकल के आ रहा है जो है सोलह हज़ार रुपये का यहाँ पे टारगेट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। ये स्टॉक किन के लिए होते हैं? मेजोरिटी जो रिस्क लेना नहीं चाहते, जैसे कि आज की वॉलेटिलिटी थी पीएसयू स्टॉक सारे डाउन थे टेन से ट्वेल्व परसेंटेज एंड मैंने उसका वीडियो भी बनाया है। अगर आप लोग ने वो वीडियो चेकआउट नहीं किया है तो वो भी आप लोग जाके देख सकते हो। तो ये स्टॉक उनके लिए जो वॉलेटिलिटी यहाँ पे बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं एंड स्ट्रेसफुल होके यहाँ पे काम नहीं करना है, उनके लिए ये स्टॉक होते हैं। तो मेरे लिए तो ये एक अच्छी बात है, ये स्टॉक आया मेरी रडार में एंड अच्छा यहाँ पे रिटर्न जनरेट करके अपने को दे सकता है। तो ये था अपना chart for the week number two Maruti Suzuki. तो चलिए देख लेते हैं अपना थर्ड चार्ट कौन सा है। तो थर्ड चार्ट है वो है सेंचुरी प्लाई। हम लोग देखिए सेंचुरी प्लाई का ये है वीकली टाइम फ्रेम, आपको दिखाऊं तो यहाँ पे breakout हुआ था समवेयर अबाउट दिसंबर मंथ में एंड breakout लेवल की मैं बात करूँ तो 750 से लेके 710 का इसको एक रेजिस्टेंस था, वो दिसंबर मंथ में इसने 10.37 परसेंटेज की यहाँ पे कैंडल से breakout किया। एक अच्छी breakout कैंडल थी एंड उसके हम लोग बात करें तो वॉल्यूम मैं ऑन करता हूँ तो वॉल्यूम भी यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, तो बहुत ही अच्छा वॉल्यूम के साथ भी breakout हुआ। अभी कहीं ना कहीं यहाँ पे रिटेस्ट लेवल के पास खड़ा हुआ है ये स्टॉक, इसीलिए मेरे को अच्छा दिख रहा है। अगर मैं आपको दिखाऊं डेली टाइम फ्रेम तो यहाँ पे एक रिवर्सल आने की यहाँ पे मेरे को हाईली पॉसिबल चांस रख रहे हैं, लग रहे हैं। एंड अगर ये स्टॉक जो है ये वाला स्विंग लो है जो हम लोग बात करें 665 के नीचे निकल जाता है तो मेरे लिए ये स्टॉक वीक हो जाएगा। फॉर द टारगेट सबको मालूम पड़ गया होगा, रेंज कैलकुलेशन की मदद से जो टारगेट निकल के आ रहा है वो है 1054, मीन्स राउंड ऑफ लेवल ले लो तो 1050 के आसपास फर्स्ट अपना टारगेट निकल के आ रहा है स्टॉक में। तो ये थे अपने आज के तीन chart for the week and uh, कैसे लगे वो भी आप लोग कमेंट सेक्शन में बोल देना। एंड कोई भी पांच लकी सब्सक्राइबर के कमेंट्स हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पिक करेंगे, तो कमेंट करना मत भूलिएगा। तो ऐसे ही अपने भाई को मोटिवेट करते रहिए एंड अच्छे अच्छे कमेंट्स के साथ। एंड वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ एंड बताइए उनको अपने chart for the week वाले वीडियोस। तो thank you so much for watching this video. Take care, bye bye, see you in next video.